नमस्कार, मैं हो ससी, आये जरगन के टॉप 25 पर्मोख खबर जनते हैं लगा दिया है, इसके साथ ही मुख्यमंत्री उदाव ठाकरे ने लोगों को चेतावनी दी है कि अगर लोग मास्क नहीं पानेंगे तो आठ दिन में राजे में फिर चेल लोगडाउन लगा दिया जाएगा मौसम विग्यानी अभिषेक अनन्द ने बताया कि उतर पर्देश के उपर एक कम दवाव का चक्रवातिय छत्र बना हुए है ये बिहार से लेकर ज्यारकन 36 गर दक्षीन करनाटक से होता हुए और अब सागर तक फैला हुए है ज्यारकन में इसका असर पिछले दो दिनों तक दिखनों को मिला है मगर अब अगले एक सब्ता तक राज्ये में मौसम समाने रूप से साप रने की संभवना है हालाकि इस बीच सुबा साम लोगों को हलकी ठंड का सामना करना पड़ेगा पारा सिक्षकों के लिए आज हमन सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला पारा सिक्षकों को सेवा निवरित के बाद एक मुष्ट रासी मिलने उनके बेटे बेटियों की उच सिक्षाव और बेटी की साधी के लिए सुने ब्याज पर रिन सेवा काल में आक्समिक निधन पर आसरीतों को पांच लाख रुपए की साहता रासी आदी सुविधाओं पर सोमवार को निनय होगा बता दे मुख मंत्री हमान सुलिन की अध्यक्सता में प्रोजेक्ट भौन में होने वाली पारा कल्यान कोस की आमसभा की पाली बैटक में इस पर मोहर लग सकती है तयार प्रस्ताव के अनुसार पारा सिक्षकों के कल्यान कोस में 10 कोड़ रुपए राज सरकार देगी जबकि पर्तेक पारा सिक्षकों के मांदे से प्राती मां 200 रुपए इस कोस के लिए काटे जाएंगे पेट्रोल डियल के दाम कम करने को मुख मंत्री तयार केंद्र टेक्स घटाए तो जहरखन भी तयार इस समय पेट्रोल और डियल के मुल्यों में विरिधी को लेकर देश की राजनिती गरम है बतादे इस राजनिती के भी जहरखन के मुख मंत्री हमान सुरे ने भी गोल मारने की कोशिस की है उन्होंने काया है कि पेट्रोल डियल का मामला राज का भी सह नहीं है लेकिन केंद्र सरकार अगर मुल्य काम करने के लिए टेक्स काम करती है तो जारखन सरकार भी काम करने पर विचार करेगी साथ ही इस मुद्दे पर केंदर सरकार से सवाल पुछने के लिए मीडिया को नसियात भी दे डाली है बता दे मुख मंत्री हमान सुरेन रविवार को एक दिवस ये दोरे पर वोकारों पहुंचे थे उनसे जब मीडिया ने पेटोल डियल के मुल्य बढ़ोतरी पर सवाल किया तो उन्होंने काया कि या तो केंदर सरकार से पुछना चाहिए मैटरिक इंटर की परिक्षा में दिव्यंगों को मिलेगा अतिरिक्त समाए जारखन एकेडमिक काउंसिल की ओर से आयोजित होने वाली बोट परिक्षा में दिव्यंगों को छूट दी जाएगी बता दे उन्हें अवसकता अनुसार परिक्षा लिखने के लिए राइटर की ब्यवास्ता भी की जाएगी साथी परिक्षा के लिए अतिरिक्त समाए भी दिया जाएगा बता दे अब तक नेत्रहीन और हाथों से दिव्यंग चात्रशत्राओ के लिए राइटर की ब्यवस्ता होती थी लेकिन इस बार से इसमें अन दिव्यंगों को भी सामिल किया जाएगा इसकूली सिक्षा और सर्षता विवागने इसके लिए जैक को अवसक निर्देश दिया है आदिवासी कभी हिंदू नहीं थे हिमन सुरेन को अगली जनगना में इनकी गिंती के लिए अलग से कॉलम की विवस्ता करनी चाहिए सुरेन का वियान आते ही बीजेपी हमलवार हो गई है बीजेपी ने सुरेन पर बड़ा आलोप लगाते हुए कहा कि मोख्यमंत्री वेटिकन के हाथों में खेल रहे है हमान सुरेन का या वियान सनिवार की देर रात हवर्ड इंडिया कॉन्फिरेंस के दोरान सामने आया नीजी छेत्र में 75-50 सीट रियर्ब करने को जल्द बनेगा कानौन सीम हमान जारकंड की जानता की भावना वा डिमांड को ध्यान में रखकर जारकंड सरकार काम कर रही है सरकार जानता की अपेक छाओ पर उत्रेगी उक्त बाते सुवे के मुख्यमंत्री हमान सुरेने बुकारो यारपोर्ट में पत्रकारों से कही उन्होंने कहा कि नीजी छेत्र की कम्पनियों में 75-55 सीट राज की जानता के लिए रियर्ब होगा इसके लिए कानून बनाया जा रहा है जल्दी या बेवस्ता राजे में दिखने लगेगी गड़वा के दो नबालिकों को अगवा कर जंगल में रेप जारकन के गड़वा जिले के रंका थाना छेत्र की दो नबालिक लड़कियों का अफरन कर जंगल में उनमें से एक के साथ दुसकर्म किया गया बतादे पिरित लड़किया आपस में चचेरी बने हैं दो यूकों ने तेरा फरवरी की साम राह चलते उन्हें उठा लिया और जंगल में ले गया वहाँ बंदक बनाकर एक लड़की के साथ दुसकर्म किया गया थाना परवारी ने बताया कि लड़कियों के परिजनों ने उनके लपाता होने के जनकारी दी थी इस देवरान लड़कियों को उनकी सहेली के घर होने की सुचना पाकर पुलिस उन्हें थाने ले आ जार्खन पुलिस के लिए नई चुनावती 36 गड़ के नकसलियों ने बनाया चाईबसा और गड़वा में ठीकाना जार्खन में आईडी लगे तीर की बरामदगी के बाद से ही 36 गड़ के नकसलियों की जार्खन में दस्तका बाद जार्खन पुलिस को हो चुका था लेकिन अब इसके पुकता सबुत भी सामने आ गया है बतादे चाईबसा पुलिस के हत्ते चड़े एक नकसलियों ने सविकार किया कि वह 36 गड़ का रहने वाला है उसने बताया कि वह 36 गड़ के बीजापूर जीले का रहने वाला है और उसका नाम जैमन अरकी है बतादे जैमन ने सविकार किया है कि वह चातिसगर के भागपा मावाधी दस्ते का सदस्य है जनकारी के अनुसार चातिसगर का हतियार मन्द मावाधियों का दस्ता जार्खन के चाई बसा और गड़वा के बुढ़ा पहाड इलाके में सक्री है जार्खन में 31 ने संक्रमित की पुष्टी हुई है जो रांची से 21 पूर्वी 56 रायक लातीन देवहर से एक संक्रमित मिले है जार्खन में कूल संक्रमितों की संख्या 1,99,596 है वहाई 1,18,088 लोग स्वास्त हुए और 1,155 की मिलिती हो गाई जार्खन में कूल एक्टिब केस 400 तीरपन है भारत में 13,989 ने संक्रमित की पुष्टी हुई है भारत में कूल मौत की संक्या 1,56,488 है वहाई भारत में एक्टिब केस 1,47,100 है सीएम हिमन्त बोकारों में छोटे बच्चों के साथ बिताए कुछ पल जार्खन के सीएम हिमन्त शुरिन बोकारों जीला के चास इस्थित उलगोरा पंचायत में रोटरी द्वारा संचालित आसा की कीरन पले इसकूल में कल्प द्वारा संचालित कारेकरम और गतिवीदियों का देखा इस दोरान सीम सिरी सुरेन ने कहा कि सुदूर ग्रामिन इलाकों में कई समस्याओं और जुनतियों के साथ जीवन यापन कर रहे हैं ग्रामिनों के विकास के लिए सकार परतिवाद है सरकार की कोशी साय की हर किसी के चेरे पर खोशी दिखे रांची में भाग दिखने के दावे से दसत में लोग जारकन की राज़ानी रांची में भाग जैसा एक जानवर दिखने का दावा किया गया है बतादेया दावा रांची के हिनो इस्थीत किलवन कलोनी निवासी रन बिजय सिंग ने की उन्होंने अपने कैंपस में रविवार को सेर प्रहाती का एक जानवर देखने का दावा किया है हलाकी बन विभाग ने बाग आने की बात को गलत फेमी बताया है जाती अवासी परवान पत्र के लिए आदिवासी छात्रों को हो रही है समस्या आदिवासियों के कई सुत्री मुद्दे को लेकर अभिवार को मुरबादी सीथ बैंक्वेट हॉल में आदिवासी अगवो की बैठक होई इसके अधियक्सता पारसत कुलफुसन डुगडुग ने की उन्होंने कहा कि आदिवासी चात्र छत्राओ के जाती अवासिये प्रणपत्र निर्गत करने में अंचल कर्याले दोहारा अनर्गल कागजातों को जमा करवाने समय अवदी ज्यादा होने के कारण सिक्षा और रोजगार में चात्रों को कठिनाई हो रही है इसलिए सरकार प्रणपत्र निर्मान परकिरिया को सरल बनाए सरीरिक सिक्षक संग नियुक्ति के बारे में चर्चा की जाकन प्रसिक्षित वेरुजगार सरेरिक सिक्षक संग का प्रतिनिधी मंडल रविवार को परदेश महास अचीव रमेश कुमार महतों के नितित्यु में रामगर विधायक ममतादेवी से मिला प्रतिनी धि मंडल ने सिक्षक न्युक्ती परीक्षा में सरीरीक सिक्षक न्युक्ती करने के बारे में चाचा की 36 गर से अगवा 6 बरसी ये बच्चा खुटी में बरामत तीन कीटने पर भी गिरफतार 36 गर से अगवा 6 बरसी ये बच्चों को जहर्खन के खुटी में बरामत किया गया पुलिस ने बच्चों को सुरक्षित वरामत करने के साथ तीन अफरन करताओं को भी गिरफतार कर लिया गिरफतार तीनों अफरन करता 36 गड़ के ही रहने वाले हैं बता दे जनकारी के मुताविक तीनों अफरन करता सफेत रंग की कासे बेवसाही रमेस अगरवाल के च्छा वर्षी ये बेटे सिवांस को अफ्रण कर भाग रहे थे गरामिन इलाकों की समस्याओं और चुनावतियों से निपटने के लिए सरकार परतिवाद मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ने कहा कि गरामिन इलाकों में लोगों को बेटर जीवन के लिए साधन उपलवद कराने की कायोजना त्यार की गई है गुमला की सुपरिती चंडीगर में जीती गोल्ड मेडल चंडीगर में अविजित पचपनवी राश्ट्रिये क्रास कंट्री चेंपियनसीप में गुमला की सुपरिती ने जार्खन का गवरो बढ़ाया है बतादे सुपरिती ने बालिका अंडर 18 आयू वर्ग के 4 किलोमीटर दोड में 14 मिनट 40 सकेंड के समाई के साथ स्वान पदक जीता सुपरिती की इस जीत से गुमला के खेल पिरमियों में खुसी है जार्खन सरकार परेटन अस्थलोग को विक्सित करने को लेकर गंभीर जार्खन में खनीच संपदा भरपूर है राजे में खनन के अपेक्छा परेटन पर अधिक जोर रहेगा इसके लिए बाकाइदा मुखमंत्री हमान सुरेन का फिर गंभीर भी है कारण है कि कई ऐसे देश और राजे हैं जहां खनीच संपदा नहीं रहने के बावजूद आज अच्छी स्थिती में है इसका मुख्य कारण प्रकिर्थिक संदर्य की और विशेश जोर देना रहा है यह बाते मुखमंत्री हमान सुरे ने सनीवार को हावर्ड इंडिया कंफरेंस को अनलाइन समोधित करते हुए कही दस लाह के इनामी नक्सली जीवन कंडूलना ने राची पूलिस के समक्ष किया सरेंडर जारखन के खोटी सराय के लाई अमचाईवास समेत कई इलाकों में जीश इनामी नक्सली जीवन कंडूलना की दसत थी उसने राविवार को राची पूलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया है जनकारी के अनुसार उस पर दस लाग का इनाम था बतादे पूलिस उसे गुप्त अस्थान पर रह कर पूश्ट तास कर रही है वैसे पूलिस द्वारा अब तक इसके सरेंडर करने की पूश्टी नहीं की गई है ट्रैफिक नियम तोड़ने पर ड्रैविंग लैसेंस भी हो सकता है कैंसील राजधानी में ट्रैफिक नियमों की अंदेखिक कर वाहन चलाने वालों का अब जाच के बाद ततका लाइसेंस जब्द किया जाएगा बतादे वाहन चालकों को लाइसेंस जब्द से समंधित रसीद भी दी जाएगी इसके बाद ट्रैफिक पुलिस मोटर वहान अधिनियम की धारा के तहत लाइसेंस को अस्थाई रूप से रद करने या निलमबित करने के अंसंसा करेगी इसके त्यारी ट्रैफिक एसपी अजीत पिटर डुगडुग ने सुरू कर दी है हेमन्त सुरेणने की आदिवासी हक की बात मुख्यमंत्री हेमन्त सुरेणने सन्निवार को परदानमंदिन अनिमोदी से जनगन्ना में आदिवासियों के लिए अलग कोलम रखने की मांग रखी है साथी साथ यूनिवर्सल पेंशन स्कीम खनन छेतरों में पार्टनर सीप और मन्रेगा मज़ूरी दर बढ़ाने की मांग भी रखी मुख्यमंत्री ने यह मांग निती आयोग की गवर्णिंग कांसिलिंग की वर्चूल बैठक में सन्निवार को रखी बता दे अपने ओल्लें सम्मोधन में मुख्यमंत्री हमन सुरे ने कहा है कि आदिवासी हीतों की सुरक्षा के लिए आदिवासी मंत्रालाय का निर्मान हुआ समिधान में पांचवी और छटी अनुशूची भी आदिवासी हीत के लिए बनाई गई है आदिवासी समाज एक ऐसा समाज है जिसकी सब्यात्ता, संस्क्रीती और बेवस्ता बिल्कूल अलग है जहारखन के किसानों के लिए नवार ने आई बढ़ाने को दिये सुझाओ जहारखन में किसानों को कर्ज के भोज से निजात दिलाने के लिए राज सरकार रिन माप भी योजना लेकर आई है किसानों का 2000 कोर का क्रिसी रिन माप भी किया जा रहा है लेकिन किसानों की आर्थिक इस्थिती सुधार ने उनकी आयदोगनी करने और ग्रामिन अर्थ ब्यवस्ता के समगर विकास के लिए सिर्फ रीन बाटनाई काफी नहीं होगा बतादे क्रिसी वह उसे संबंध छेत्रों के विकास के लिए इस छेत्र बिसेस में रीन परवाव को तेज करने की वकारत नवाद ने की है राश्ट्रीक क्रिसी और ग्रामिन विकास बैंक नवार ने बस एकिस बाइस के लिए प्राथमिक छेत्र के लिए 28,644 कोल रुपए की रिंड संभाव्यता आकी है आज से साहेवगंज बोकारो धनबाद तथा रामगड में दी जाएगी फाइलेरिया नियंत्रन की दवा जार्खन के चार जीले साहेवगंज बोकारो धनबाद तथा रामगड में 22-27 फरवरी तक मास्ट ड्रग एड्मिनिस्ट्रेशन कारेकरम चलेगा इसके तवत लोगों को फाइलेरिया रोधी दवा निसुल खिलाई जाएगी बतादे स्वास्त मंत्री बाना गुपता ने रभीवार को इस कारेकरम का ऑनलाइन सुभारम किया इस कारेकरम में दो बरस से कम उम्रे के बच्चे गर्भवती महिला और अति गंभीर रूप से बिमार ब्यक्ति को छुड़ा कर सभी लोगों को उम्रे के अनुसार फैलेरिया रोधी दवा की खुराग प्रसिक्षित स्वास्त कर्मियों द्वारा खिलाई जाएगी सब्ता में दो दिन सेतु केंद्रों में पढ़ाएंगे सरकारी स्कूलों के सिक्षक सरकारी स्कूलों के बंद रहने के कारण डीजी साथ कारिकरम के तहट संचालित हो रही ऑनलाइन सिक्षा से भी बंचित लगबग 62 लाग बच्चों की छुट्टी हुई पढ़ाई की भरपाई का टस्क सरकारी सिक्षकों को भी मिलेगा बता दे ऐसे बच्चों के बिसेश सिक्षन के लिए गाउं टोला में चलाए जाने वाले बिसेश सेतु सिक्षन केंद्रों में सरकारी स्कूलों के सिक्षक भी सब्ता में दो दिन पढ़ाएंगे इसे अनिवार कर दिया गया है और इसमाई में बच्चों को पढ़ाने के लिए सेतू गाइड के रूप में अस्थानिय युवा चैनित किये जाएंगे जार्खन के 62 लाख बच्चे नहीं माने जाएंगे ड्राप आउट राज के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले तथा औल्लाइ सिक्षा से वंचित लाख बच्चों को राज सरकार ड्रोप आउट या आउट ऑफ इसकूल मान रही है इन बच्चों की छुटी होई पढ़ाई की भरपाई के लिए सेतू गाइड बिसेश सिक्षन अभियान चलेगा बतादे सेतू गाइड के रूप में चैनित युवा उन्हें पढ़ाएंगे जार्खन सिक्षा पर्योजना पर्षद ने सनिवार को इस समंधित दिशा निर्देश जारी कर दिया इस अभियान का किर्णों एक माज से होगा धन्यवाद